केंद्र ने नई गाइडलाइंस जारी की। 18 साल से कम आयु के किशोरों में कोविड 19 के प्रबंधन के लिए संशोधित व्यापक दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। केंद्र सरकार ने गुरुवार को कहा कि 18 साल के कम आयु के मरीजों के लिए एंटीवायरल और मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज की जरूरत नहीं है। केंद्र ने कहा कि कोविड संक्रमण की गंभीरता के बावजूद और यदि स्टेरॉइड का उपयोग किया जाता है तो उन्हें 10 से 14 दिनों में कम किया जाना चाहिए। दिशा निर्देश में स्वास्थ्य मंत्रालय ने यह भी कहा कि पाँच साल और उससे कम उम्र के बच्चों के लिए मास्क लगाने का सुझाव नहीं दिया जाता। गाइडलाइंस में कहा गया कि 6 से 11 साल के बच्चे अपनी क्षमता के आधार पर अपनी सुरक्षा और अभिभावकों की उचित देखरेख में सही तरह से मास्क का इस्तेमाल कर सकते हैं। गाइडलाइंस में कहा गया है कि 12 साल और 12 साल से ज्यादा उम्र के बच्चों को बड़ों की तरह ही मास्क पहनने के नियमों का पालन करना चाहिए। ओमिक्रॉन के चलते आई कोविड मामलों की नई लहर के मद्देनजर केंद्र के एक्सपर्ट्स ने इन दिशा निर्देशों में संशोधन किया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने गुरुवार को कहा कि ओमिक्रॉन वेरिएंट देश के लगभग सभी हिस्सों में फैल चुका है। हालांकि राहत की बात यह है, टीकाकरण दर के चलते अस्पताल में भर्ती होने और मौत की संख्या काफी कम रही। मंत्रालय ने इस बात पर जोर दिया है कि देश भर में 515 जिले ऐसे हैं जहां बीते हफ्ते पॉजिटिविटी रेट पाँच प्रतिशत से ज्यादा रहा। भारत की कोविड टास्क फोर्स के प्रमुख डॉक्टर वीके पॉल ने कहा कि महामारी के हालात बताते हैं कि तीसरी उछाल में संक्रमण देश के लगभग सभी हिस्सों में फैल गया है। साफ है कि मौत कम हुई है, टीकाकरण ने कवच के तौर पर काम किया है, मृत्यु दर काफी कम है। हालांकि पॉजिटिविटी रेट सोलह फीसदी ज्यादा है। गोवा में पॉजिटिविटी रेट पचास फीसदी है। वायरस तेजी से फैल रहा है। ऐसे में जरूरी हो जाता है कि लोग अपना ध्यान रखें और अपने मुंह पे मास्क लगा के रखें। न्यूज़ डेस्क, metro city samachar.